साथियों नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपेंद्र कुमार शर्मा आपके अपने YouTube platform chemistry by D Sharma से आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ। साथियों, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हम बात कर रहे हैं इस वीडियो लेक्चर के अंदर दिनांक 16/5/2023 यानी कि 16 मई 2023 को Maharaja Chhatrasal Bundelkhand University Chhatarpur में जो फाउंडेशन का पेपर प्रथम वर्ष का हुआ है, यानी यदि हम कहें तो फाउंडेशन कोर्स का पहला पेपर जिसका टाइटल है Hindi language and English language, यानी आधार पाठ्यक्रम का प्रश्न पत्र प्रथम, नाम है उसका हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा, इसके पेपर का सॉल्यूशन यानी Solved Question Paper, यानी इसके पेपर का हल हम इस वीडियो लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। तो साथियों, आप लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहिएगा और इस वीडियो लेक्चर में 50 प्रश्न हिंदी और 50 प्रश्न इंग्लिश का सॉल्यूशन हम लोग देखने वाले हैं। साथियों, चलते हैं हम लोग सीधे स्क्रीन की ओर। पार्ट एक में आ गए भाषा और संस्कृति। उसमें पहला प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन है 3 अगस्त 1886 को। क्वेश्चन नंबर 2 दिखाई दे रहा, मैथिली शरण गुप्त के भाई भी कवि थे, उनका नाम क्या था? तो प्रश्न क्रमांक 2 का करेक्ट आंसर है सी, यानी सिया राम शरण गुप्त। प्रश्न क्रमांक 3, मातृभूमि कविता में रत्नाकर का अर्थ है। तो प्रश्न क्रमांक 3 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि पहाड़। प्रश्न क्रमांक 4, मातृभूमि कविता में मोद का अर्थ क्या है? तो प्रश्न क्रमांक 4 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अर्थात खुशी। साथियों, हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 5 की तरफ। कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? तो इसमें साथियों हम लोग कहें तो साकेत, भारत, भारती, यशोधरा, ये तीनों मैथिली शरण गुप्त की रचनाएं हैं। तो कौन सी नहीं है? तो लास्ट वाली जो रच-, रचना है रश्मियर थी, रश्मियर भी, ये रश्मियर जो है ये महादेवी वर्मा की रचना है। प्रश्न क्रमांक 6, प्रेमचंद्र का जन्म स्थान कहाँ है? तो मुंशी प्रेमचंद्र का जन्म यदि हम कहें तो लमही गांव में हुआ था। छठे का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। सातवां प्रश्न, कौन सा उपन्यास प्रेमचंद का नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन मातृभूमि। मातृभूमि किसका उपन्यास है? तो मैथिली शरण गुप्त का उपन्यास है। जबकि रंगभूमि, कर्मभूमि और सेवा सदन जो है ये किसके उपन्यास है? ये प्रेमचंद के उपन्यास है। तो सातवें का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा।
मीर और मिर्जा किस नदी को पार कर शतरंज खेलने जाते थे? तो यदि हम मीर और मिर्जा वाली कहानी को पढ़ते हैं तो उसमें गोमती नदी का उल्लेख होता है। तो आठवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, अर्थात गोमती नदी। अब आते हैं साथियों प्रश्न क्रमांक नौ की तरफ। शतरंज के खिलाड़ी कहानी की पृष्ठभूमि किस शहर पे आधारित है? तो प्रश्न क्रमांक नौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अर्थात लखनऊ शहर पर आधारित है। प्रश्न क्रमांक दस, पेश कब्ज है। एक दसवां प्रश्न आपको दिखाई दे रहा, ये जो है ये एक हथियार है, ये कटारी के समान एक हथियार होता है साथियों। डी का एक आंसर कटारी के समान एक हथियार। कटारी क्या होती है? तो कटारी जो हम कहें तलवार का एक छोटा रूप होता है, उसको कटारी कहा जाता है। तो दसवें का करेक्ट आंसर डी, एक हथियार है। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, शरद जोशी का जन्म किस प्रदेश में हुआ है? तो आप लोग जानते हैं शरद जोशी का जन्म मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में हुआ है। तो ग्यारहवें करेक्ट आंसर सी। प्रश्न क्रमांक बारहवा, शरद जोशी मुख्यतः किस विधा के रचनाकार थे? तो शरद जोशी हम कहें तो एक व्यंग्यकार थे। कौन थे साथियों? व्यंग्यकार थे। प्रश्न क्रमांक तेरह, जीप पर सवाल इलिया व्यंग में किसे अन्न की अधिष्ठात्री देवी कहा गया है? तो इल्ली को अन्न की अधिष्ठात्री देवी कहा गया है। तो तेरह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौदह, समधन तेरी घोड़ी चने के खेत में। साथियों गीत है ये, बड़े घर की बेटी एक मूवी है, उसका एक गीत है। गीत लेखक के अनुसार किस बात की पुष्टि का प्रमाण होता है? तो साथियों इस प्रश्न को यदि हम ध्यान से पढ़े तो समधन तेरी घोड़ी चने के खेत में, तो इसमें किस बात का पुष्टि हो रही है? तो समधन के पास घोड़ी होने का उल्लेख हो रहा है। तो चौदह का करेक्ट आंसर डी है। किंतु हमने एक जगह पढ़ा था, उसका हमें करेक्ट आंसर ए भी मिला था, तो चने के खेत होने का भी यहाँ पर पुष्टि होती है। तो ए या डी इन दोनों में से कोई एक करेक्ट आंसर होगा। कुछ बुक में करेक्ट आंसर डी दिखाई देता है, कुछ में ए करेक्ट आंसर दिखाई देता है। प्रश्न क्रमांक पाँच, पब्लिसिटी का अर्थ क्या होता है? तो आप अच्छे से जानते हो पब्लिसिटी का अर्थ होता है प्रचार प्रसार करना। प्रश्न क्रमांक सोलह, राम को कितने वर्ष का वनवास हुआ था? आप लोग सभी जानते हो, इसका आंसर बी यानी चौदह वर्ष का वनवास हुआ था। सत्रहवां प्रश्न, कंब रामायण किस भाषा में लिखी हुई है? तो कंब रामायण जो है वो तमिल भाषा में लिखी हुई है। तो सत्रहवें का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। भारतीय वाग्मय में आदि कवि किसे कहा जाता है? तो प्रश्न क्रमांक अट्ठारह का आंसर हो जाएगा वाल्मीकि को कहा जाता है। राम की माता का नाम क्या है? तो साथियों बच्चे से जानते हो, उन्नीस का करेक्ट आंसर कौशल्या है।
या कौशल्या था। रामकथा नामक शोध ग्रंथ किस विदेशी व्यक्ति ने लिखा है? तो बीसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, कमिल बुल्के द्वारा लिखा गया है। आगे चलते प्रश्न क्रमांक 21 की तरफ, कौन सी रचना आचार्य रामचंद्र शुक्ल की नहीं है? तो 21वें का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा साथियों, हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र की चरण की रचना नहीं है। प्रश्न क्रमांक 22, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब हुआ है? तो 11 अक्टूबर 1884 इसमें आपको करेक्ट आंसर दिखाई दे रहा। पर यदि इसका करेक्ट आंसर मैं यदि कहूँ तो ये चारों ऑप्शन यहाँ पर गलत है। साथियों क्या कह रहा हूँ मैं, ध्यान रखिएगा, प्रश्न क्रमांक 22 के चारों ऑप्शन गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या है? तो इसमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म 4 अक्टूबर 1884 को हुआ है। साथियों कितने? 4 अक्टूबर 1884 को। तो ये सभी ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएंगे, क्वेश्चन ही गलत एक तरीके से कहें तो। प्रश्न क्रमांक 23, कर्म के अनुष्ठान में जो आनंद होता है उसका विधान, तो उसका विधान जो है इसका करेक्ट आंसर डी, दो रूपों में दिखाई देता है, एक धर्म और एक उदारता के रूप में दिखाई देता है। प्रश्न क्रमांक 24, तुषार मंडित का अर्थ क्या है? तो चौबीसवें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यानी बर्फ से ढका हुआ। प्रश्न क्रमांक 25, शास्त्रार्थ करने वाले को कहा जा सकता है। तो जो शास्त्रार्थ करता है, मतलब जो शास्त्रों की बात करता है किसी व्यक्ति से या उसके लिए संवाद करता है, तो उसको बुद्धिवीर कहा जाता है। तो 25 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। कौन सी रचना अपने समय के विश्व की 100 श्रेष्ठ रचनाओं में शामिल हुई है? तो 26 का ए हो जाएगा कुरुक्षेत्र। राम रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कब हुआ था? तो 27 का करेक्ट आंसर ए, 23 सितंबर 908 को। अट्ठाईसवां प्रश्न, भारत एक है पाठ में प्राकृतिक दृष्टि से भारतवर्ष को कितने भाग कहे गए हैं? तो प्रश्न क्रमांक 28 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, 3 भाग कहे गए हैं। प्रश्न क्रमांक 29 के तरफ आते हैं। विंध्य से लेकर कृष्णा नदी के उत्तर तक के फैले भाग को क्या कहा जाता है? तो उनतीसवें का करेक्ट आंसर दक्षिण प्लेटो कहा जाता है। प्रश्न क्रमांक 30, दिनकर जी के अनुसार कौन सी समस्या हमारे राष्ट्रीय एकता में सबसे बड़ी बाधा है? तो प्रश्न क्रमांक 30 का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, भाषा भेद। क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट, शंकराचार्य का जन्म किस स्थान पर हुआ है? तो 31 का करेक्ट आंसर ए, कालाडी में हुआ था। शंकराचार्य पर किसके साथ शास्त्रार्थ होने के लिए प्रसिद्ध हुआ है? तो 32 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, क्या नाम है? मंडन मिश्र। तो इन्होंने मंडन मिश्र के साथ 21 दिन तक शास्त्रार्थ किया था। कितने दिन तक? 21 दिनों तक। याद रखिएगा साथियों, 21 दिनों तक किसके साथ? मंडन मिश्र के साथ में। 32 का करेक्ट आंसर सी। 33 ज्योतिर्मठ कहाँ स्थापित है? साथियों हम लोगों ने, हम लोग जानते हैं कि भारत में चार मठ है, तो ज्योतिर्मठ की बात हो रही है, तो 33 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, उत्तर में यानी उत्तराखंड के अंदर उत्तर में स्थित है। चौंतीसवें प्रश्न, शंकराचार्य ने कितने मठों की स्थापना करी? तो हमने भी कहा आपको कि चार मठों की स्थापना करी है। पैंतीसवा, सामदेव का अध्ययन, सॉरी, सामवेद का अध्ययन करना किस मठ में सुनिश्चित किया गया? तो पैंतीसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, यानी शारदा मठ में सुनिश्चित किया गया। प्रश्न क्रमांक छत्तीस, आश्चर्य का पर्यायवाची नहीं है। तो छत्तीसवें का यदि हम कहें तो आश्चर्य का पर्यायवाची आप विस्मय भी होता है, अचरज भी होता है, अचंभा भी होता है, अन्वेषण नहीं होता है। तो थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों डी। आगे चलते हैं थर्टी सेवन, असुर का पर्यायवाची क्या है? तो थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर बी रजनीचर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, आविर्भाव का विलोम शब्द क्या है? तो थर्टी एट का हो जाएगा तिरोभाव, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन, कृत्रिम का विलोम क्या है? तो हम लोग जानते हैं प्राकृतिक का विलोम प्राकृतिक होता है। थर्टी नाइन का बी। हिसाब किताब की जांच करने वाला क्या कहलाता है? तो चालीस का ए आंसर हो जाएगा अंकेक्षण कहलाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, संधि के कितने भेद होते हैं? तो आप लोग जानते हैं साथियों अच्छे से, संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। तो फोर्टी वन का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। विद्यार्थी शब्द में कौन सी संधि है? तो फोर्टी टू की तरफ चले तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, दीर्घ स्वर संधि। क्वेश्चन फोर्टी थ्रू, फोर्टी थ्री, उपयुक्त शब्द का संधि विच्छेद है। उपयुक्त शब्द का संधि विच्छेद कौन सा होगा? तो फोर्टी थ्री का ए, उपरी प्लस उक्त, क्या हो जाएगा साथियों? उपरी प्लस उक्त करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्टी फोर, अजंत का संधि विच्छेद है। तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर बी, अच प्लस अंत। फोर्टी फाइव, मन प्लस ताप की संधि क्या होगी? तो फोर्टी फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सी, मन स्ताप हो जाएगा करेक्ट आंसर। फोर्टी फाइव का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं फोर्टी सिक्स की तरफ। धर्म शब्द में कौन सी धातु है? तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर सी, ध्र धातु है। फोर्टी सेवन, विशिष्टता के प्रवर्तक आचार्य कौन है? तो फोर्टी सेवन प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, रामानुजाचार्य है। फोर्टी एटवा प्रश्न, विभाषा का समानार्थी शब्द क्या है? तो फोर्टी एट का करेक्ट आंसर डी, उपभाषा होगा।
क्वेश्चन नंबर 49, अवधारणा के लिए अंग्रेजी में कौन सा शब्द प्रयोग किया गया है? तो 49 का correct answer concept A option सही होगा। प्रश्न क्रमांक 50, भारत में उदारीकरण की प्रक्रिया किस अवस्था में है? तो 50वें का करेक्ट आंसर बी विकासशील अवस्था में है। आगे चलते साथियों क्वेश्चन नंबर 51 की तरफ आगे हम लोग और बात करते हैं यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 51 के लिए। अब हम आगे पार्ट बी की तरफ, जो कि इंग्लिश लैंग्वेज और इंडियन कल्चर का पोर्शन है, इसमें भी हम 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन देखेंगे। यह पेपर जो हुआ है ये 16 मई 2023 को हुआ है, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय का पेपर है। और इसका क्वेश्चन नंबर यदि हम पहला या क्वेश्चन नंबर 51 देखें, in the poem where the mind is without fear reason is compared to a, तो 51 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी, रिवर की बात यहाँ पर हो रही है, रिवर यानी क्लियर स्ट्रीम की बात हो रही है। Question number 52, Rabindranath Tagore's is a well known poet from, तो हम लोग जानते हैं ये कौन थे, तो वेस्ट बंगाल के रहने वाले थे, तो 52 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। फादर इन टैगोर्स पोएम, यानी जो टैगोर की पोएम हमारे, हमारे सिलेबस में दी हुई है वो किसको रिफर की गई है, तो वो गॉड को रिफर की गई, तो 53 का करेक्ट आंसर हो जाएगा A. 54, which is the famous work of Tagore, Rabindranath Tagore का सबसे फेमस वर्क कौन सा है, तो गीतांजलि उनका सबसे फेमस वर्क है, तो 54 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ। According to Gandhi the existing system of education is based on, तो क्वेश्चन नंबर 55 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। Question number 56, what must childrens be taught from their infancy, तो 56 का करेक्ट आंसर साथियों यहाँ पर आप लोगों के लिए हो जाएगा A option, value of education. Question number 57, Gandhi ji considered the study of English language important because, तो 57 का correct answer A, it rich treasures of literatures. Question 58, which language is regarded as the language of international commerce and diplomacy, तो हम लोग जानते हैं कि इंटरनेशनल लैंग्वेज कौन सी है, तो इंग्लिश लैंग्वेज है। 58 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 59 की तरफ आ गए हम लोग साथियों। Who foretold the Valene would live in a big house, तो 59 का करेक्ट आंसर हो जाएगा C, astrologer. Question number 60, Valene left home because, तो 60 का correct answer his father slapped him, 60 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। 61, which was the most dear to Valene, तो 61 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, मार्गोसा।
62, what did Valens do with the unwanted plants? तो 62 का correct answer A, he dug out unwanted plant. 63, who is the author of essay The Wonder That Was India? तो 63 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ए एल भाशम। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 64 की तरफ आ जाते हैं हम लोग साथियों। क्वेश्चन नंबर 64 दिया था, early influence of ancient Indian culture of South East Asia can be traced by, can be tracked by, तो बैक टू, तो इसका 64 का करेक्ट आंसर हो जाएगा B option, fifth century BC. 65, mention some practical blessings conferred on the world by India. तो 65 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, शुगर केन, राइस और कॉटन। 66, तो साथियों 66 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा यदि हम लोग कहें तो किंग अशोका। 67 क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, और क्वेश्चन नंबर 67 का करेक्ट आंसर यहाँ पर C, formation of diversity of nations की बात हो रही है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 की तरफ आ जाते हैं हम लोग। Who was the mother of Kauravas? 68 जो क्वेश्चन है, कौरवा की मदर कौन थी? तो गांधारी उनकी मदर थी। 69, the place where Mahabharat war took place, तो हम लोग जानते हैं महाभारत कहाँ पर घटित हुआ था, तो कुरुक्षेत्र में। 69 का डी आंसर हो जाएगा। 70 क्वेश्चन, सत्तरवें प्रश्न का करेक्ट आंसर है बी, रुइन। अब एक आपको पैसेज दिखाई दे रहा, इस पैसेज को happy is the man who acquire the habits of reading, ऐसा कुछ अनसीन पैसेज दिया हुआ है। इस अनसीन पैसेज को आप वीडियो को रोक कर अनसीन पैसेज को आप रीड डाउन करिएगा, इसको आप पढ़ लीजिएगा पूरा अनसीन पैसेज को। यहाँ से गोल्ड एंड सिल्वर ये पूरा पैसेज चल रहा है, इस पूरे पैसेज को आप पढ़िएगा और इस पैसेज के हम आंसर की तरफ यहाँ पर चलेंगे। अब बात हम आ जाते हैं पैसेज के आंसर की तरफ। इस पैसेज का जो पहला आंसर देखिएगा, आप वीडियो को रोककर इस पैसेज को पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवेंटी वन जो दिखाई दे रहा है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर C, when we are a young. तो इसका क्वेश्चन है when should we acquire the habit of readings, तो when we are young. 71 का सी हो जाएगा। आगे चलते 72 की तरफ। When does a man wealth become more precious than gold, तो 72 का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा साथियों। 73, the synonyms of a leisure is, तो 73 का करेक्ट आंसर यहाँ पर सिनोनिम्स की बात हुई है, तो ऑल ऑफ द अबाव इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि ए जो है उसका हिंदी मतलब होता है निष्क्रिय घंटे, यानी निष्क्रिय समय, दूसरा भी है फ्री टाइम यानी मुक्त समय, और सी यानी मोहलत, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। 74 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 74 यदि आप क्वेश्चन आप पढ़ोगे और उसका आंसर देखोगे तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा B, whose life become empty, तो correct answer B, one who does not read at all. तो 74 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 75 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 75 आप देखोगे, when does reading become higher, highest king of pleasure, तो 75 का correct answer C, when we choose right book. 76 की तरफ आ गए हम लोग। क्वेश्चन नंबर 76 में एक एंटोनिम्स दिया हुआ है, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, एंटरटेनमेंट, यानी उसका मतलब भी मनोरंजन होता है। और इसमें एक वर्ड दिया हुआ है amusement, A M U S E M E N T, amusement मतलब उसका मतलब भी होता है मनोरंजन। 77 का क्वेश्चन दिया हुआ 77, when our brain is virus we should, तो प्रश्न क्रमांक 77 की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, read story written by famous writer. 78 question की तरफ चले, book are most faithful of friend, तो 78 एक टू लाइन है ये, तो 78 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। Question number 79, book on various topic are a source of the pleasure and, तो 79 का करेक्ट आंसर हो जाएगा एजुकेशन। आगे हम क्वेश्चन नंबर 80 की तरफ, one who can speak two language is known as, तो उसको हम बोलते हैं बाई लैंग्वेज, तो बाई लैंग्वेज वाले व्यक्ति के लिए वर्ड आता है 80 का डी, जो दो भाषाओं का ज्ञान रखता है, दो भाषा बोल सकता है, तो 80 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 81 दिया हुआ है, distinguish of the following pairs of word and filling the blanks. तो 81 यदि हम क्वेश्चन देखें, my father is about weight, तो वेट कौन सा इस्तेमाल करोगे आप, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 82 की बात करें तो स्टोरी का option the story of Munshi Premchand, तो 82 का ए ऑप्शन हो जाएगा। Question number 83, a person whose love money and hates spending it, तो 83 जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, यानी कंजूस। Question number 84, the family was known for its wealth and greatness of heart, तो 84 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, जेनरसिटी मतलब उदार बोलते हैं उसको। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 85, A person who has been appoint of selected to attend a conference, तो जो कॉन्फ्रेंस अटेंड करता है उसके लिए क्या वर्ड आता है? तो यहाँ पर आता है डेलीगेट्स, तो 85 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। Uh, 86, a person who is slow in learning, जो बड़ा धीरे धीरे पढ़ता है उसके लिए 86 का आंसर हो जाएगा A correct answer. 87, a book in a blank pages on which a picture और पेपर कटिंग और स्ट्रिक्स is known as a, तो उसको स्क्रैप बुक बोलते हैं। 87 का डी। 88, a study of ancient things is, मतलब पुरातत्व का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है? तो 89 का ए यहाँ पर, अ, ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट आंसर। 89 का ए, ए सॉरी 88 का ए। 89, क्वेश्चन नंबर 89 की बात करें हम लोग तो one who look on the dark side of his light, तो इसका correct answer A pessimist, P E double S I M I S T, इसका मतलब होता है निराशावादी। सॉरी हाँ, 89 का हो जाएगा निराशावादी। क्वेश्चन नंबर 90 की तरफ चलते हैं हम लोग आप साथियों। वन हू नॉन एवरीथिंग, जो सब कुछ जानता है तो उसको सर्वज्ञ बोलना चाहिए अपने को। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है ओमनिस्टिंट। आगे चलते 91, अब यहाँ पर आ गया जो क्वेश्चन 91 से चालू हो रहा है, आपको काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन की तरफ चलना है। तो 91 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सॉरी 91 का करेक्ट आंसर हो जाएगा B, uncountable nine nouns. 92 question जो दिया हुआ है the road is bad condition, तो 92 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, यानी काउंटेबल नाउन है। 93 सक्सेस डिपेंड ऑन, तो इसका 93 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। 94 का करेक्ट आंसर बात करें यहाँ पर तो साथ ही 94 का करेक्ट आंसर ए यानी काउंटेबल नाउन है, she where dark glasses. 95, तो 95 क्वेश्चन यदि हम पढ़ें तो उसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। आगे चल क्वेश्चन नंबर 96, I meet Kabir sister is a dancer, तो 96 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए हुज। 97, 97 का यदि आप सिनोनिम्स की बात करेंगे तो 97 का करेक्ट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा ओल्ड। 98 क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर इजी का एंटोनिम्स होता है डिफिकल्टी, डिफिकल्ट। और 99 क्वेश्चन की तरफ चलें तो इसका correct option C an end, suffix to of a word, suffix to end of a word. और क्वेश्चन नंबर 100 की तरफ चलते हैं हम लोग साथियों, तो क्वेश्चन नंबर 100 का करेक्ट आंसर ए एनी हो जाएगा। तो ये था साथियों आपके फाउंडेशन का पेपर प्रथम वर्ष का।
जो महाराजा छत्र बुंदेलखंड छत्रसाल विश्वविद्यालय उसका पेपर है जो 16 मई 2023 को हुआ है, उस पेपर का सॉल्यूशन आपने इस वीडियो लेक्चर के अंदर देखा। I hope ये वीडियो लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा साथियों। यदि वीडियो लेक्चर अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए और कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके अवश्य बताएं कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।